बच्चों अब देखो, we will start with chemical equilibrium. It is a new topic and relatively easy, easier in comparison to thermodynamics. इनमें guys will be talking about reactions, ऐसी रिएक्शन जो कि एंड तक नहीं जा रही। ठीक है बच्चों, क्लियर है गाइस? मतलब तुम्हारे पास A plus B giving C plus D है और उसमें तुम्हारा सपोजिंग दो मोल A है, दो मोल B है, तो गाइस तुम्हारा रिएक्शन में क्या हो जाना चाहिए एट द एंड? ये दोनों खत्म हो जानी चाहिए, दो मोल C और दो मोल D बन जाना चाहिए, हाँ है ना। अब सपोजिंग तुम्हारा एक ही मोल रिएक्टेंट A का कंज्यूम हुआ, तो B का कितना कंज्यूम होगा बच्चों? एक ए के साथ एक B रिएक्ट करता है, B का भी एक ही मोल कंज्यूम होगा, मतलब B का भी फाइनली एक मोल बचा रह जाएगा। C का कितना मोल बनेगा? एक, और D का भी एक बनेगा। नाउ अगर तुम्हारा at the end of reaction इस टाइप की कंसंट्रेशन है तो we will study that in equilibrium, कि रिएक्शन पूरी एंड तक गई नहीं, what ever time you spend, कि तुमने कितना ही उसे टाइम दे दिया रिएक्शन खत्म होने के लिए, at the end there is reactant as well as product present in the mixture, final mixture. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? रिएक्टेंट भी प्रेजेंट है, प्रोडक्ट भी प्रेजेंट है। Such reactions are studied under chemical equilibrium. Clear है गाइस? कोई डाउट यहां तक? ओके, इसे हटा रहा हूं। अब रिएक्शंस होती हैं दो टाइप की, मॉलिक्यूलर रिएक्शन। मॉलिक्यूलर रिएक्शंस वो रिएक्शंस हैं जिनमें molecules are involved as reactants and product. दूसरी होती है तुम्हारी आयोनिक रिएक्शन जिसमें आयंस आर इन्वॉल्व। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? जैसे H2O giving H plus plus OH minus, that is a ionic reaction. ठीक है, N2 plus 3H2 giving 2NH3, that is a molecular reaction. Getting the feel guys? तो बच्चों chemical equilibrium में will be studying molecular reactions rather than ionic reactions. Molecular reactions की बात कर रहे होंगे, ठीक है। अब बच्चों ये हमने रिएक्शंस देखी, दे आर मॉलिक्यूलर या आयनिक रिएक्शंस को एक और तरीके से भी क्लासिफाई किया जा सकता है, इररिवर्सिबल रिएक्शंस। इररिवर्सिबल रिएक्शंस अभी तुमने पढ़ा था, क्या होती है बच्चों? स्पॉन्टेनियस, हाँ है ना, राइट। इररिवर्सिबल को हम ऐसे भी कह सकते हैं कि they are not, I mean they are going till completion. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर और not guys? Irreversible reactions are those reactions which proceed to completion, which proceed to completion.
समझ गए गाइस कि तुम्हारा अगर रिएक्टेंट गिविंग प्रोडक्ट है तो तुम्हारा t इक्वल टू इन्फिनिटी पे, मतलब बहुत टाइम बाद यू विल रियलाइज रिएक्टेंट की concentration is tending to zero, reactant खत्म हो गया। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? तुम्हारा पूरे के पूरे प्रोडक्ट बन गए and products are not giving back reactant. समझ गए गाइस? गुड। रिवर्सिबल रिएक्शंस कौन सी हैं? रिवर्सिबल रिएक्शंस वो हैं जिनमें direction of reaction can be reversed by changing the condition. समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? तो basically these are those reactions which do not proceed to completion, do not proceed to completion. दोनों पॉसिबिलिटी है, reactant giving product and product giving reactant, and they can occur in either direction and can occur in either direction. मतलब रिएक्टेंट तुम्हारा प्रोडक्ट बना सकता है and your product can give back reactant. इनको हम ऐसे दिखाते हैं, रिवर्सिबल रिएक्शंस को ऐसे दिखाते हैं। And these are the ones जिनका इक्विलिब्रियम स्टडी किया जाता है या किया जा सकता है। समझ गए गाइस? क्लियर है यहां तक? ओके। अब बच्चों इसमें दो रिएक्शन हो रही है, reactant is giving product, two reactions are occurring in this particular scenario. पहला फॉरवर्ड रिएक्शन, फॉरवर्ड रिएक्शन क्या है? रिएक्टेंट इज गिविंग प्रोडक्ट, और इसमें साथ साथ एक और रिएक्शन भी हो रही है, बैकवर्ड रिएक्शन, जिसमें product is combining to give back reactant. ये हम रिवर्सिबल रिएक्शन नहीं पढ़ रहे हैं कि इनमें तुम्हारा दोनों ही चीजें हो रही है, एक, एक यूनिडायरेक्शनल नहीं है कि सिर्फ रिएक्टेंट प्रोडक्ट बनाया जा रहा है, नहीं, प्रोडक्ट भी कंबाइन कर रहा है, मतलब या रिएक्शन कर रहा है टू गिव बैक रिएक्टेंट। बच्चों क्लियर है गाइस? यहां तक कोई डाउट? तो दोनों रिएक्शन हमारी साथ साथ हो रही है। फाइन। अब मैं वही चीज लिख रहा हूं जो मैंने तुम्हें पहले ही डिटेल में बताई थी थर्मोडायनेमिक्स में, कि for any reaction at constant temperature, temperature हम कांस्टेंट रख रहे हैं, rate of reaction is directly proportional to concentration of, या कंसंट्रेशन का जाए, let me use a different term this time, active masses of reactants raised to the stoichiometric coefficient. अब इसको समझो मैंने अभी क्या बोला है। जिन बच्चों ने थर्मोडायनेमिक्स पढ़ा हुआ है वो जल्दी रिलेट कर पाएंगे। गाइस हम क्या कह रहे हैं, क्रक्स ये है कि rate of reaction is directly proportional to active mass. Active mass का मतलब है बेसिकली अमाउंट, एक तरीके से कि करंट अमाउंट जो है उस पर डिपेंड कर रहा होता है what is the rate of reaction. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? तो let me consider this reaction A A plus B B gives C C plus D D. यहाँ पे ये small A small B small C small D क्या है? स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, बैलेंस करने के लिए जो हम यूज करते हैं। तो अब हम कहेंगे रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगा बच्चों? Rate of reaction is directly proportional to concentration of reactants या एक्टिव मास ऑफ रिएक्टेंट्स। हम कहेंगे यहां पे हम कहेंगे active mass of reactant A raise to power stoichiometric coefficient. यहाँ पे ये जो ए है, ये जो स्मॉल ए मैं यूज कर रहा हूँ, ये एक्टिविटी के लिए यूज कर रहा हूँ। एक्टिविटी को हम कंसंट्रेशन की टर्म्स में लिख सकते हैं। Activity can be written in terms of concentration, it can be written in terms of pressure. Pressure वाला तुम्हें याद होगा, हाँ है ना बच्चों? ये एक्टिविटी है, ये पावर है, मतलब ये, ये जो ए है दैट इज फॉर एक्टिविटी बच्चों। दिस इज द ए जो कि हमारा स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है। तो activity of reactant A raise to the power its stoichiometric coefficient, activity of reactant B raise to the power its stoichiometric coefficient. समझ में आया नहीं आया बच्चों? क्लियर है गाइस? ये हमारा एक जनरल रिएक्शन के लिए रेट ऑफ रिएक्शन है। It is dependent on the concentration of reactants and these two being multiplied together. हाँ या ना? मतलब concentration of A raised to the power its stoichiometric coefficient, concentration of B raised to the power its stoichiometric coefficient, इन दोनों के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तुम्हारा rate of reaction. Clear guys? तो अगर हमारे पास रिवर्सिबल रिएक्शन है तो दोनों ही पॉसिबिलिटी है, हाँ है ना, फॉरवर्ड की भी और बैकवर्ड की भी। तो उसमें हम कहेंगे रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन क्या होगा? फॉरवर्ड रिएक्शन के लिए रिएक्टेंट क्या है बच्चों?
ए एंड बी। और बैकवर्ड रिएक्शन के लिए रिएक्टेंट क्या है बच्चों? सी एंड डी। तो फॉरवर्ड रिएक्शन का रेट क्या होगा? हम कहेंगे it is going to be directly proportional to activity of A raise power A, activity of B raise power B. हमने क्या काम करते हैं, इक्वेट कर देते हैं, तो let us use a constant K F. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर है गाइस? प्रोपोर्शनल था, अब हमने इक्वेट कर दिया। ऐसी रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन क्या होगा बच्चों? डू यू रियलाइज गाइस, जो बैकवर्ड रिएक्शन है उसमें तुम्हारा reactant were C and D, right? तो उसके लिए जो रेट होगा that will be directly proportional to activity of C raise to power C into activity of D raise to power D. Equate करना है तो के बी यूज कर लो यहाँ पे। अब ये के एफ और के बी क्या है? They are constant, they are called rate constants. Forward reaction का रेट कांस्टेंट, बैकवर्ड रिएक्शन का रेट कांस्टेंट बच्चों। K F and K B are rate constants for forward and backward reaction. समझे या नहीं समझे बच्चों? These are rate constant for forward and backward reactions guys. हाँ या ना? हाँ, क्या क्या कह रहे हो? दैट इज फॉर एक्टिविटी। ये एक्टिविटी है बेटा, एक्टिविटी, एक्टिव मास, जिसको हम कंसंट्रेशन या प्रेशर के टर्म्स में बाद में लिखेंगे। पता नहीं क्या लिख, मतलब यहाँ पे तुमने सिर्फ ए बी सी डी लिख दिया।
स्मॉल बी कैपिटल बी की पावर।
नहीं नहीं, मतलब ए लिखो, ए इज फॉर एक्टिविटी बेटा, ठीक है। तो please change it, re change it to activity. K F और के बी की फिक्स्ड वैल्यूज होती हैं फॉर अ पर्टिकुलर रिएक्शन। हाँ, तो वो हर एक रिएक्शन के लिए अलग अलग होगा, तो वो तुम्हें क्वेश्चन में डिपेंडिंग अपॉन तुम्हें उसकी जरूरत है यानी वो दिया हुआ, ठीक है गाइस। कम ऑन, अभी रुक जाओ थोड़ी देर बच्चों, यहाँ तक समझ आया नहीं आया गाइस? आवाज नहीं, शांति। अब बच्चों मुझे बताओ, at start of reaction, at start, at start का मतलब है at time t equal to zero, do you realise products तो है ही नहीं, सिर्फ रिएक्टेंट्स हैं।
तो रिएक्टेंट्स है, मतलब रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन भी बेसिकली मैक्सिमम है, उनका जो एक्टिव मास है वो मैक्सिमम है, राइट। अभी रिएक्शन स्टार्ट हुई है, सिर्फ रिएक्टेंट है, प्रोडक्ट है नहीं, तो हम कहेंगे जो रिएक्टेंट है उनकी कंसंट्रेशन भी या अमाउंट मैक्सिमम है। तो rate of forward reaction is going to be maximum because this value is maximum. और बैकवर्ड रिएक्शन का रेट क्या होगा? जीरो, कि बैकवर्ड रिएक्शन के लिए जो amount of C and D है वो तो प्रेजेंट ही नहीं है, अभी तो रिएक्शन स्टार्ट ही नहीं हुई। तो हम कहेंगे at time t equal to zero R F is maximum, rate of forward reaction is maximum and R of B tends to zero. With time क्या होने वाला है बच्चों? विद टाइम तुम्हारा फॉरवर्ड रिएक्शन का जो रेट है वो धीरे धीरे कम होता जाएगा, क्योंकि amount of A and B slowly decreasing. A और बी तो कंबाइन कर रहे हैं to give C and D guys, तो ए और बी की जो अमाउंट है वो धीरे धीरे क्या होती जा रही है, कम होती जा रही है, कम होती जा रही है, तो रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन भी कम हो रहा है और सी और डी की अमाउंट बढ़ती जा रही है। तो जैसे जैसे सी और डी की अमाउंट बढ़ेगी रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो we can say with time rate of forward reaction will decrease and rate of backward reaction will increase. नहीं, at t equal to infinity पे बच्चों फॉरवर्ड का धीरे होता जा रहा है, बैकवर्ड का बढ़ता जा रहा है। At one point of time ये दोनों सेम हो जाएँगे। सेम का मतलब है अभी तक क्या हो रहा था, रिएक्टेंट कम हो रहे थे, प्रोडक्ट बढ़ रहे थे। जैसे ही बराबर हो गए, इसका मतलब ये है कि now you will not observe any change in the concentration of reactants और प्रोडक्ट्स। अब तुम्हें कोई चेंज दिखाई नहीं देगा कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स में, रिएक्शन स्टॉप नहीं हुई। अभी ए और बी सी और डी भी दे रहा है और सी और डी ए और बी भी दे रहा है, लेकिन जिस रेट से ए और बी कंज्यूम हो रहा है इन द फॉरवर्ड रिएक्शन, उसी रेट से ए और बी फॉर्म हो रहा है in the backward reaction, resulting in no visible change. हाँ या ना? गुड। तो at t equal to infinity पे rate of forward is equal to rate of backward. इसको हम बोलते हैं dynamic equilibrium, we call it dynamic equilibrium. कि इक्विलिब्रियम ऐसा नहीं है कि रिएक्शन स्टॉप कर गई, नहीं, but there is no change in the concentration of reactants and product. There is no change. अरे मैं बता रहा हूं भाई, concentration of reactants and product. Clear है गाइस? अब आते हैं रिएक्शन कोशेंट पे। हाँ बेटा, हद हो गई बच्चों की यार, just a sec guys, hold on. हाँ बच्चों, reaction quotient and equilibrium constant.
Reaction quotient is denoted by letter Q, reaction uh, constant is denoted by letter K equilibrium. अब बच्चों देखो, ध्यान से देखो गाइस, इक्विलिब्रियम पे क्या होता है? Rate of forward reaction is equal to rate of backward reaction, हाँ है ना? मतलब एक तरीके से K F into activity of A raise to power A, activity of B raise to power B is equal to K B into activity of C raise to power C, activity of D raise to power D, है ना बच्चों? यहाँ से के एफ बाई के बी की वैल्यू क्या आएगी? K F by K B can be written as activity of C raised to power C, activity of D raised to power D. Basically एक तरीके से प्रोडक्ट्स बाय रिएक्टेंट्स ले रहे हैं हम, प्रोडक्ट्स की एक्टिव मास बाय रिएक्टेंट्स का एक्टिव मास, हाँ है ना? अब गाइस अंडरस्टैंड करो, यहाँ पे तुम्हारा जो के एफ बाय के बी है it is known as equilibrium constant. पहली चीज, equilibrium constant is rate constant for forward reaction divided by rate constant for backward reaction बच्चों, that is how we define K equilibrium. अब गाइस हमें के एफ और के बी नहीं दे रखा होगा क्वेश्चन में, हमें दे रखी होंगी concentration of reactants and products at equilibrium. Normally question में तुम्हें के एफ के बी नहीं दिया होगा, you will be given the concentration of reactants and products at equilibrium, और वहाँ से हम के इक्विलिब्रियम की वैल्यू निकालेंगे। K equilibrium is nothing but concentration of products by concentration of reactants या active mass of products by active mass of reactants at equilibrium. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? यहाँ पे हम जो भी उनके एक्टिव मास ले रहे हैं वो किस पे ले रहे हैं? इक्विलिब्रियम पे, जब रिएक्शन रुक चुकी है एक तरीके से, मतलब there is no visible change. हाँ बेटा, कौन सा ब्रैकेट? ये bracket, that is for concentration या एक्टिव मास, ठीक है ना बेटा? क्लियर है यहाँ तक? तो बेसिकली हम क्या ले रहे हैं, जो प्रोडक्ट्स और रिएक्टेंट्स के हम जो एक्टिव मास ले रहे हैं वो किस पे ले रहे हैं? इक्विलिब्रियम पे। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? उनकी जो हमने वैल्यूज उठाई वो इक्विलिब्रियम की, अगर तुम उस वक्त प्रोडक्ट्स बाय रिएक्टेंट्स की रेशियो देखते हो, that is going to give you the value of K equilibrium for a particular reaction. हाँ या ना? गुड। अब गाइस पहली चीज, K F and K B for a particular reaction depend only on temperature. For a particular reaction depend only on temperature. तो डू यू रियलाइज गाइस तुम्हारा के इक्विलिब्रियम भी सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा, हाँ है ना? सो के equilibrium only for a particular reaction, basically for a particular reaction depend only on temperature. तो तुम ये समझ सकते हो गाइस, जो हमें रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स हैं, सपोजिंग तुमने कुछ भी अमाउंट ली होती रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की, मतलब इनिशियली सॉरी रिएक्टेंट की तुमने इनिशियली कुछ भी अमाउंट ली होती, तो तुम्हारा रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स की जो फाइनल अमाउंट बनती वो इस हिसाब से बनती कि उनकी रेशियो के इक्विलिब्रियम के बराबर आ जाए। मतलब ट्राई टू अंडरस्टैंड कि सपोजिंग इस रिएक्शन में ऐसे देखते हैं A plus B giving C plus D है, तुमने इनिशियली दो दो मोल के साथ स्टार्ट किया और तुम्हें पता है के इक्विलिब्रियम की वैल्यू क्या है, वन। क्वेश्चन में हमें दे रखा है के इक्विलिब्रियम की वैल्यू वन है, तो हमारा रिएक्शन इतनी फॉरवर्ड जाएगी कि प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन बाय रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन की वैल्यू क्या पहुँच जाए, one. I mean that is how the concentration will change so that the ratio of products by reactants at equilibrium is equal to 1. Try to understand, K equilibrium is not dependent on concentration. The concentration, final concentration is dependent on the value of K equilibrium. K equilibrium तो टेम्परेचर पे डिपेंडेंट है और जो कंसंट्रेशन फाइनली आएँगी they will be सच कि उनकी ratio becomes equal to K equilibrium. समझ गए? मतलब यहाँ पे मैं अब दो के बजाय बाई चांस मैं तीन कर देता हूँ तो तुम्हारा कंसंट्रेशन विल चेंज, मतलब जो फाइनल कंसंट्रेशन होंगी they are going to be different, लेकिन they are going to be such कि प्रोडक्ट्स बाय रिएक्टेंट्स की वैल्यू अब भी क्या आ रही है, वन बच्चों। गुड। अच्छा गाइस, ये हमने देख लिया। अब बच्चों एक काम की चीज मैं बता दूं तुम्हें, इफेक्ट ऑफ कैटलिस्ट, इसको हम डिटेल में भी डिस्कस करेंगे बाद में। अभी मैं एक जनरल आइडिया दे रहा हूं। कैटलिस्ट क्या कर रहा होता है यार, कैटलिस्ट केएफ और केबी दोनों को टच करता है, लेकिन equilibrium constant remains untouched. How is that? वो इसलिए क्योंकि जो कैटलिस्ट होता है that increases the rate of reaction, increase कर रहा है, वो रिएक्टेंट को टच नहीं कर रहा, प्रोडक्ट को टच नहीं कर रहा। इसका मतलब है वो किसको टच कर रहा होगा, रेट कांस्टेंट को टच कर रहा होगा। अगर हम कह रहे हैं जो तुम्हारा रेट ऑफ रिएक्शन है वो बढ़ रहा है, वो किस पे डिपेंड करता है, या तो केएफ पे या केबी पे या तुम्हारा कंसंट्रेशन पे, हाँ है ना। मतलब जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो किस पे डिपेंड कर रहा होता है, इट डिपेंड्स ऑन, पूरे ऊपर जाते हैं, या तो इस पे डिपेंड करेगा या इन पे डिपेंड करेगा, रेट कि किस रेट से रिएक्शन हो रही है। बैकवर्ड के लिए या तो इस पे डिपेंड करेगा या इस पे डिपेंड करेगा। हम कह रहे हैं catalyst increases the rate of reaction, तो वो बंदा इनको टच कर रहा होता है गाइस, इन दोनों को बढ़ा देता है। Catalyst increases the इफेक्ट ऑफ कैटलिस्ट लिख देता हूं मैं, it increases Kf and Kb by same factor. ठीक है बच्चों, मतलब फॉरवर्ड रिएक्शन का भी रेट बढ़ा, बैकवर्ड रिएक्शन का भी रेट बढ़ा। ठीक है गाइस, मतलब हम कहेंगे Kf new is going to be K forward into some factor से K dash, K backward new is going to be K backward into K dash. Same amount से उसने बढ़ाया, सेम फैक्टर से बढ़ाया, तो जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होगा नया, that is going to be इनकी ratio, it is going to be still equal to K equilibrium remains same. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? के डैश दोनों में कैंसिल आउट हो गया, के इक्विलिब्रियम रिमेन्स सेम। मतलब समझो गाइस, सपोजिंग एक रिएक्शन है, वो पहले दो घंटे में होने वाली थी, ठीक है, अब वही रिएक्शन मतलब सपोजिंग दो घंटे में होनी थी और रिएक्टेंट के और प्रोडक्ट के फाइनल कंसंट्रेशन वन वन मोलर है at the end of reaction, तो वो ये नहीं कर रहा कि यार मैं तुम्हारा सपोजिंग रिएक्शन को मैं लिख के ही समझाता हूं, that is going to be better. A plus B giving C plus D ले रहा हूं मैं, सपोजिंग दो दो से स्टार्ट किया, फाइनल ये है, ये ये नहीं करेगा कि एक काम करते हैं प्रोडक्ट्स की ज्यादा अमाउंट बढ़ा देते हैं, नहीं, catalyst does not increase the amount of products in the reaction. वो सिर्फ क्या कर रहा होता है, पहले ये रिएक्शन हो रही थी दो घंटे में, अब ये हो गई बीस minute. The final concentration will be same for catalyzed and uncatalyzed reaction, but the time required to achieve that equilibrium is shorter. क्योंकि उसने फॉरवर्ड का भी रेट बढ़ा दिया, बैकवर्ड का भी रेट बढ़ा दिया, सेम अमाउंट से रेट बढ़ा दिया, तो तुम्हारा जो अमाउंट बचेगी वो वही बचेगी एट द एंड, लेकिन जो अमाउंट अटेन करने के लिए, that final equilibrium state attain करने के लिए जो टाइम रिक्वायर्ड था, that is going to be less now in case of catalyst. Clear और not guys? Okay good. अब आते हैं क्यू पे बच्चों। क्यू क्या था हमारा? रिएक्शन क्वोशेंट। हाँ बेटा, के एफ ये न्यू है बेटा, this was the old one. Old में it has been increased by some factor K dash. Similarly the backward rate constant also has been increased by some factor K dash. और तुम्हारा K equilibrium new is going to be this by this, which is going to come out again K F by K B के बराबर, जो कि ओल्ड के इक्विलिब्रियम था। के इक्विलिब्रियम की वैल्यू चेंज नहीं हुई, समझ गए? ओके, अब आते हैं रिएक्शन क्वोशेंट पे। हमने कहा यार अभी हमने देखा प्रोडक्ट्स बाय रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन इक्विलिब्रियम पे, जो कि वैल्यू किसकी दे रहा होता है? इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की। अब हम फिर से निकालते हैं प्रोडक्ट्स बाय रिएक्टेंट्स की ratio, but not at equilibrium.
फिर इनकी रेशो निकाल रहे हैं हम, बट नॉट एट इक्विलिब्रियम। अभी इक्विलिब्रियम अटेन नहीं हुआ है, अभी हमारा स्टेट इक्विलिब्रियम वाली नहीं है। उस वक्त प्रोडक्ट्स बाय रिएक्टेंट्स की रेशो को हम क्या बोलते हैं? रिएक्शन कोशिएंट बच्चों। क्लियर है गाइस? ओके, अब एक्टिविटी के बारे में कुछ चीजें पता होनी चाहिए। नोट यार, एक्टिविटी को ज्यादातर हम, मैं लिख देता हूं, for aqueous solution, aqueous solution के लिए activity is express in terms of concentration. Activity is expressed in terms of concentration, और कंसंट्रेशन भी तुम्हारा क्या बच्चों, मोल पर लीटर, या जिसे हम क्या बोलते हैं, मोलैरिटी। एक्वस सॉल्यूशन के लिए एक्टिविटी हमेशा कंसंट्रेशन की टर्म्स में देखी जाती है। For gases activity can be seen in terms of concentration और प्रेशर। कंसंट्रेशन और प्रेशर दोनों की टर्म्स में देखा जा सकता है। ठीक है गाइस, क्लियर है यहां तक? राइट। मोस्टली प्रेशर के टर्म्स में देखा जाता है, लेकिन it can also be observed in terms of concentration too. Concentration कैसे देखेंगे वो बताता हूं। Next, activity of pure solids and liquids is constant. Pure solids और लिक्विड्स की जो एक्टिविटी है वो क्या होती है? कांस्टेंट। तुम्हें याद होगा जब हम H2O liquid giving H2O gas देख रहे थे थर्मोडायनेमिक्स में, वहां पे हमने H2O liquid का क्या मान के चले थे हम, एक्टिविटी को हमने वन कर दिया था। Pressure of H2O gas by activity of H2O liquid हमने क्या कर दिया था, वन। एक्चुअली वो कांस्टेंट है, हम कहेंगे यार जरूरी थोड़ी ना वन हो, लेकिन पॉइंट ये ठहरा गाइस कि उसकी जो भी वैल्यू है वो कांस्टेंट है, तो यार उसको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट में ही डाल दो। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? जैसे तुम्हारे पास H2O liquid giving H2O gas है, इसमें तुम के इक्विलिब्रियम देख रहे हो which is pressure of H2O gas by हमारा होना चाहिए pressure of H2O liquid, हाँ है ना, इस टाइप का कुछ होना चाहिए। इसकी एक्टिविटी को हम क्या मान लेते हैं, कांस्टेंट, जो भी है कांस्टेंट है। हम कहेंगे यार कांस्टेंट है तो यार एक काम करो उसको के इक्विलिब्रियम में डालो और इसको इसकी जगह क्या लिख दो, वन। मतलब whatever that constant is, that constant has been included in the value of K equilibrium only. तो इनकी जो एक्चुअली जो एक्टिविटी है वो हम क्या मान के चल रहे होते हैं, वन, क्योंकि उसकी जो भी अमाउंट है, जो भी दैट वैल्यू है, टेन, फाइव, टू, जो भी वैल्यू है उसको हमने के इक्विलिब्रियम में इंक्लूड कर लिया। हाँ बेटा बोलो। बेटा activities like active mass, active mass मतलब current mass of the at any particular time, that is just a term we use. Activities like active mass, कि उसकी एक्टिविटी क्या है, उसका एक्टिव मास क्या है, तो उसको हम रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं इन टर्म्स ऑफ कंसंट्रेशन या प्रेशर मोस्टली। ठीक है, तो their activity is assumed to be 1. इनकी एक्टिविटी को हम क्या अज्यूम करते हैं? इसकी एक्टिविटी को 1 अज्यूम किया जाता है क्योंकि उसकी वैल्यू हम के इक्विलिब्रियम में एडजस्ट कर देते हैं। क्लियर है गाइस? तो सपोजिंग तुम्हें एक्टिविटी ऑफ आयरन पूछा गया है या कहीं ना कहीं आ रहा है आयरन सॉलिड, एक्टिविटी 1 मान लो, चाहे तुम उसको कंसंट्रेशन के एक्सप्रेशन में देख रहे हो या प्रेशर के टर्म्स में देख रहे हो, 1 मान लो। एक्टिविटी ऑफ वाटर क्या होगा बच्चों? प्योर वाटर, प्योर लिक्विड्स की एक्टिविटी क्या होती है बच्चों? 1। तो अगर हमारे को एक्टिविटी का मतलब क्या हो गया, अगर तुम्हारा कंसंट्रेशन है तो उसमें उसकी कंसंट्रेशन 1 मोलर मान लो, पार्शियल प्रेशर की टर्म्स में है तो उसका 1 एटीएम मान लो। That is what we mean by activity 1। Pressure की टर्म्स में है तब भी 1 कर दो, कंसंट्रेशन की टर्म में है तब भी 1 कर दो। क्लियर है गाइस? ओके। अब एक बहुत काम की चीज guys, which is going to help a lot in solving questions. Chemical reaction will have same concentration of reactants and products at equilibrium irrespective of the side from which reaction starts. मतलब तुम रिएक्टेंट साइड से स्टार्ट करो, प्रोडक्ट साइड से स्टार्ट करो, इक्विलिब्रियम पे कंसंट्रेशन सेम आने वाली है रिएक्टेंट की जो पहले आ रही थी, मतलब रिएक्टेंट साइड से स्टार्ट करने पे जो कंसंट्रेशन आई, प्रोडक्ट साइड से स्टार्ट करने पे जो concentration I, that is going to be same. It does not depend कि तुमने कौन सी साइड से रिएक्शन को स्टार्ट किया। That is very helpful guys. एक काम करते हैं, एग्जांपल लेते हैं। N2 plus 3H2 gives 2NH3। इसका एक मोल है, इसका 3 मोल है। फाइनली गाइस तुम्हारा अगर पूरी रिएक्शन हो जाए तो NH3 के कितने मोल बनने चाहिए बताओ गाइस? अगर रिएक्शन पूरी हो जाती है तो NH3 के कितने मोल बनने चाहिए? 2 बनने चाहिए, क्योंकि दोनों ही लिमिटिंग रिएजेंट है, दोनों ही पूरे खत्म होंगे, NH3 के 2 मोल बनेंगे। अब तुम या तो यहां से शुरू करो या तुम 2 मोल NH3 से स्टार्ट करो, इट डज नॉट मैटर, तुम्हारा इक्विलिब्रियम पे concentration of N2 is going to be same. या तो तुम यहां से स्टार्ट करो या यहां से स्टार्ट करो, इट डज नॉट मैटर, इक्विलिब्रियम पे concentration of N2 is going to be same. You start either from the reactant side और फ्रॉम द प्रोडक्ट साइड बच्चों। क्लियर है गाइस? हाँ क्लियर है, good. Now let us have a look at some curves, some important curves. लिख लो बेटा, नोट इट डाउन।
कर लिया नोट गाइस? ओके, पहला कर्व हम देखते हैं कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम कर्व। इसको देखते हैं कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम। कंसंट्रेशन कैसे चेंज हो रही है रिएक्टेंट की और प्रोडक्ट की विद टाइम, ठीक है। इसी रिएक्शन को देखते हैं N2 plus H2 giving NH3। Guys हमारे को ये दे रखा है, रिएक्टेंट से स्टार्ट कर रहे हैं हम, ठीक है गाइस। हमें N2 की कंसंट्रेशन 1 दे रखी है, H2 की 3 दे रखी है, और NH3 की कितनी है इनिशियली बच्चों? 0, ठीक है गाइस। अब NH3 धीरे धीरे करके बढ़ेगा, ये बात अलग है, ध्यान से समझना गाइस। NH3 इनिशियली जल्दी जल्दी बन रहा होगा, बाद में धीरे धीरे बनेगा। ये चीज समझ में आ रही नहीं आ रही है? क्योंकि रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन पहले सबसे ज्यादा है, NH3 बनने की स्पीड जो है वो पहले ज्यादा है, धीरे धीरे करके कम होती जा रही है, राइट। तो तुम्हारा लेकिन जो अमाउंट ऑफ NH3 है वो तो बढ़ता ही जा रहा है, राइट। तो क्या हम कह सकते हैं NH3 कुछ ऐसे जा रहा होगा, क्लियर है? अब यहाँ से क्या दिख रहा है, जो स्लोप है rate of formation of NH3 है वो धीरे धीरे क्या हो रहा है बच्चों, कम होता जा रहा है। Slope is basically giving us the rate of formation of NH3, वो रेट धीरे धीरे कम होता जा रहा है, लेकिन NH3 की अमाउंट बढ़ती जा रही है। एक पॉइंट पे क्या हुआ, there is no change in the concentration of NH3। This represents equilibrium guys, clear है यहाँ तक? This represents equilibrium. ये हमने लिया NH3 के लिए। अब आते हैं किस पे, होल्ड ऑन गाइस, आवाज नहीं, आते हैं H2 पे। H2 के हमने लिए थे 3 मोल से, ठीक है गाइस। अब H2 के हमने 3 मोल लिए तो तुम्हारा कंसंट्रेशन धीरे धीरे करके कम होनी शुरू होगी। Good, there is a curve that you are going to get. इसको मैं थोड़ा नीचे बनाता हूँ, समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? एक पॉइंट पे इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश हो जाएगा, there will be no change. ये हमारा किसका है, H2 का। अब आते हैं किस पे गाइस, N2 पे। मुझे बताओ N2 में चेंज ज्यादा आ रहा है या H2 में चेंज ज्यादा आ रहा है? N2 में चेंज ज्यादा आ रहा है या H2 में चेंज ज्यादा आ रहा है? किसके अंदर change is going to be more? यार वहाँ पे एक मोल N2 कंज्यूम हो रहा था अगर पूरी रिएक्शन होती, यहाँ पे 3 मोल H2 कंज्यूम हो जाएगा इन दैट सेम टाइम। मतलब डू यू रियलाइज जो N2 का रेट ऑफ चेंज है उससे 3 times is the rate of change of H2। अगर H2 ऐसी स्लोप जा रही है उसकी, तो N2 की कुछ ऐसी जा रही होगी। N2 का मैंने एक मोल लिया है, डू यू रियलाइज N2 का कुछ ऐसा जाने वाला है, बहुत कम चेंज।
S2 का चेंज ज्यादा स्पीड से था, N2 का चेंज धीरे धीरे हो रहा होगा, डिक्रीज अब भी हो रहा है लेकिन इसका धीरे हो रहा है। और एट द एंड तो तुम्हारा it will be a parallel line, a line parallel to the x axis, क्योंकि there is going to be no change. हाँ या ना बच्चों, ये चीज क्लियर हो गई? This is your NH3 S2 N2। यहां तक किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट गाइस बोलो। अब तुम प्रोडक्ट साइड से स्टार्ट करोगे, by chance you start from the product side तो भी तुम्हारा सेम होगा। अभी हमने रिएक्टेंट साइड से स्टार्ट किया था, let us start from the product side guys. Hold on, product guys, अगर हमारा ये जो मैंने मोल लिए हैं उसी हिसाब से लिए हैं, N2 का एक मोल, S2 के तीन mole, you are getting the idea. अब हम स्टार्ट करेंगे NH3 के कितने से, दो मोल से। NH3 के कितने मोल हैं, दो मोल से। अब हम रिएक्शन क्या देख रहे हैं, NH3 giving N2 and S2। मैंने बताया था कि तुम्हारा इसी हिसाब से जा रहा होता है, right? You start from the reactant, you start from the product, the concentration is going to be same at the end. तो लेट मी यूज NH3 के लिए मैंने रेड लिया था, लेट मी यूज रेड। दो से किया, कंसंट्रेशन धीरे धीरे करके क्या होती जा रही है, कम होती जा रही है। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर है गाइस? कंसंट्रेशन धीरे धीरे होके कम होती जा रही है NH3 के लिए। इसको मैं यहाँ पे बनाता हूँ, दैट वुड बी कन्वीनियंट। ये NH3 के लिए है। क्लियर है गाइस? ये ऊपर नहीं जा रहा है लाइन, ये ऐसे हो गया, ठीक है। Come on, this is fine. ये हो गया NH3 के लिए बच्चों। अब S2 और N2 they will be starting from what, zero से। S2 तुम्हारा जाएगा कहीं ना कहीं यहाँ पे, S2 कहीं ना कहीं जाएगा हमारा। ये मेरे को है ना कर्व मैंने थोड़ा ऐसा बना दिया जिसमें, hold on guys just a sec, नहीं मैं एक चीज बताना चाह रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है गाइस, इंपॉर्टेंट है इसलिए बता रहा हूँ, कोई बात नहीं। Hold on guys just a sec. ये हमारा NH3 का हो गया। S2 पे आते हैं। S2 is like this guys, NH3 का। S2 का हमारा है ग्रीन से, this is what you have got, ठीक है बच्चों। ये S2 का आ गया। N2 भी जीरो से स्टार्ट होएगा, N2 का हमारा ये आ गया दिस।
this. यहाँ पे जो कंसंट्रेशन एट इक्विलिब्रियम है वही कंसंट्रेशन NH3 की यहाँ पे है, बिकॉज वी आर टेकिंग, अगर हमने एक मोल N2 तीन मोल H2 लिए होते तो तुम्हारे दो मोल NH3 बनते। Now we are starting from 2 mole NH3, जो फाइनल कंसंट्रेशन है, either you start from the reactant side or you start from the product side, the final concentration is going to be same. Clear or not guys? As long as तुम एक और तीन के corresponding ही प्रोडक्ट्स देख रहे हो। समझ में आया नहीं आया? हाँ बेटा बोलो। क्योंकि बेटा अगर तुम्हारा N2 का से NH3 के दो मोल है, वो कंज्यूम हुए तो N2 का कितना मोल बनेगा? एक मोल। H2 का कितना बनेगा? तीन मोल। तो H2 तुम्हारा डेफिनेटली ज्यादा बनेगा ना बेटा। इनफैक्ट मैंने ढंग से बनाया भी नहीं है क्योंकि ये अगर x बनेगा ये 3x बनेगा। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर है guys? If this is the amount formed of H2 N2, then 3x is the amount formed for, sorry, अगर पहला N2 है तो दूसरा तुम्हारा H2 is 3x। हाँ या ना? तो मैं इसे लिख देता हूँ, ये हमारा था N2, ये था हमारा H2, ये है NH3। क्लियर और नॉट गाइस? ये चीज समझ में आई नहीं आई बच्चों? हाँ या ना? ओके। तो कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम का तुम्हारा इस टाइप का कर्व बन जाता है। कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम है, how do you identify equilibrium? Line becomes parallel to the x axis. अब आते हैं दूसरा, rate versus time. Rate versus time या rate versus time, rate of forward versus rate of backward. हम कहेंगे इक्विलिब्रियम पे क्या होता है बच्चों, दोनों का रेट सेम हो जाता है। Let this be rate for forward and let this be rate for backward. When they touch then you have equilibrium. समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर और not guys? Rate of forward कम होता गया, रेट ऑफ बैकवर्ड बढ़ता गया। At one point of time they become equal, that is your equilibrium बच्चों। हाँ या ना? गुड। अब आते हैं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट्स की वैल्यूज पे। हाँ बेटा, अनदर 15 मिनट्स बेटा। हाँ कोई बात नहीं, I don't care.
तो कल पेपर है मेरा।
Okay just a second बच्चों, होल्ड ऑन।